नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है HDV News पर। narendra modi डिग्री मामले पर अब भड़क उठे हैं Sharad Pawar. जी हां, अरविंद केजरीवाल और उद्धव ठाकरे को फटकार लगाई गई है Sharad Pawar की तरफ से। तो यहां पर बड़ा झटका विपक्षी एकजुटता को, जो लगातार अपने एकजुट होने की बात कर रहा है, दूसरी तरफ सच्चाई यह है कि आपस में फूट दिखाई दे रही है। दरअसल लोकसभा चुनाव 2024 से पहले प्रधानमंत्री narendra modi के डिग्री को लेकर जो इस समय विवाद खड़ा हुआ है, सुर्खियों में है। इसी को लेकर आम आदमी पार्टी की तरफ से तकरीबन रोजाना प्रधानमंत्री narendra modi डिग्री पर कोई ना कोई बयान सामने आता रहता है और सोशल मीडिया पर लगातार कैंपेन भी चल रहा है। वहीं इन सब के बीच विपक्ष के ही बड़े नेता और NCP नेशनलिस्ट Congress पार्टी के चीफ Sharad Pawar ने इस मुद्दे की कहीं ना कहीं हवा निकाल दी है। जी हां, Sharad Pawar ने रविवार यानी कि 9 अप्रैल को कहा कि यह महज एक सियासी मुद्दा है। तो यहां पर बड़ा झटका लगता हुआ आम आदमी पार्टी को। दरअसल Sharad Pawar ने Gautam Adani मुद्दे पर अपनी अलग राय पहले रखी थी और वो अपनी अलग राय रखते ही विपक्षी दलों के एक बड़े मामले को जो है उन्होंने किनारे कर दिया था। वहीं अब प्रधानमंत्री narendra modi डिग्री विवाद पर भी उन्होंने कहा कि आज ये मुद्दा नहीं है कि किसकी डिग्री क्या है, बल्कि देश के सामने बेरोजगारी, महंगाई, जात पात और धर्म के नाम पर लड़ाई झगड़े जैसे बड़े मुद्दे हैं। इससे पहले Sharad Pawar ने Adani मुद्दे को भी फिजूल बताया था और कहीं ना कहीं विपक्षी एकजुटता पर एक बड़ा प्रहार किया था, क्योंकि लगातार Congress पार्टी कह रही है कि हम सभी एक साथ हैं, सभी विपक्षी दल एक साथ हैं। डिग्री मामले पर Sharad Pawar ऐसे में अब जब NCP अध्यक्ष Sharad Pawar ने इस मामले में जब कहा, जब इस बारे में पूछा गया उनसे, तो इस सवाल पर काफी ज्यादा भड़क उठे। Sharad Pawar ने कहा है कि ये एक ऐसा मुद्दा है जिस पर कभी भी चर्चा की जा सकती है, लेकिन फिलहाल इस समय देश के सामने कई ऐसे मुद्दे हैं जिन पर चर्चा की जरूरत है। इसी तरह उन्होंने बड़े समझदारी के साथ इस विषय पर जो है वो बयान दिया है। तो कहीं ना कहीं इसके कई सारे सियासी मायने भी निकाले जा रहे हैं। वहीं इस डिग्री मामले पर बोलते हुए Sharad Pawar ने बोला कि वर्तमान में देश में गरीबी भी एक मुद्दा है और इससे पहले भी हमने आपको बताया जो बेरोजगारी और महंगाई की बात उन्होंने की। वहीं आगे उन्होंने कहा कि नेताओं के लिए इस पर जो है ध्यान देना जरूरी है और चर्चा लाना महत्वपूर्ण है महंगाई बेरोजगारी वाले मुद्दे पर। और वहीं आगे कहा कि अनावश्यक मामलों पर कभी भी चर्चा की जा सकती है और प्रधानमंत्री narendra modi का नाम बार-बार ठाकरे गुट और अरविंद केजरीवाल द्वारा उठाए जाने के मुद्दे पर बात करते हुए Sharad Pawar ने कड़ा रुख जो है अख्तियार कर लिया है और जिसकी चर्चा जो है पूरे देश में इस समय की जा रही है। Sharad Pawar की चर्चा पूरे देश में चल रही है, जो बयान उनकी तरफ से सामने आ रहे हैं।
वहीं शरद पवार से पहले उन्हीं के भतीजे और महाराष्ट्र के पूर्व डिप्टी सीएम अजीत पवार ने भी प्रधानमंत्री की डिग्री मुद्दे पर सियासत को बेफालतू बताया था कि ये बेफजूल का जो है मुद्दा है। अजीत पवार ने कहा था कि narendra modi अपनी डिग्री की वजह से नहीं बल्कि अपनी करिश्माई छवि की वजह से जीतते हैं। 2014 का जिक्र उन्होंने किया था। वहीं अजीत पवार ने यह भी कहा था कि निजी तौर पर वो ईवीएम, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के भी पक्ष में हैं, क्योंकि ईवीएम से वोट हासिल करके ही विपक्ष ने कई सारे राज्यों में सरकार बनाई। तो केवल ये जो है ईवीएम पर ठीकरा फोड़ना ये सही नहीं है। हाल ही में हमने देखा हिमाचल प्रदेश में भी Congress ने सरकार बनाई, लेकिन वहां पर ईवीएम की दुहाई नहीं दी गई। लेकिन आसान शब्दों में अगर कहा जाए तो आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल की ओर से उठाए गए इस मुद्दे को बहुत ज्यादा तवज्जो मिलती अब नहीं दिखाई दे रही है, क्योंकि बीते महीने में ही आम आदमी पार्टी की ओर से अगर बात की जाए तो मोदी हटाओ देश बचाओ के बाद जो है क्या भारत के प्रधानमंत्री पढ़े लिखे होने चाहिए, ये वाले पोस्टर जो है पूरी delhi में लगाए गए, पूरा कैंपेन जो है इसको लेकर के छेड़ा गया। इतना ही नहीं, मनीष सिसोदिया जेल से भी पत्र लिख रहे हैं, शराब घोटाले पर चुप्पी, लेकिन जेल से इसके बारे में लिख रहे हैं। जबकि भारतीय जनता पार्टी की ओर से साल 2016 में ही अमित शाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर प्रधानमंत्री narendra modi की ग्रेजुएशन और एमए की जो डिग्री है उसको सार्वजनिक किया था। इतना ही नहीं, गुजरात यूनिवर्सिटी ने भी प्रधानमंत्री narendra modi की डिग्री अपनी वेबसाइट पर सार्वजनिक कर रखी है। उसके बाद भी लगातार इसका मुद्दा उठाना, इससे कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी पर सवाल उठे। और वहीं पीएम narendra modi के डिग्री विवाद को लेकर delhi के उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना ने भी रविवार को अप्रत्यक्ष रूप से अरविंद केजरीवाल सरकार को आड़े हाथों लिया है। जी हां, उन्होंने इस मामले से जुड़े एक सवाल पर कहा कि मैंने ये बयान सुना है जो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कुछ समय पहले दिया, जो कहा गया एलजी की तरफ से। दरअसल उन्होंने कहा कि कुछ समय पहले विधानसभा में जो बयान दिया था वो मैंने सुना। उन्होंने कहा कि मैं ये कहना चाहूंगा कि कभी भी किसी को अपनी डिग्री पर गुमान नहीं होना चाहिए, क्योंकि डिग्रियां तो पढ़ाई के खर्च की रसीदें होती हैं, ये कहा गया। और आगे कहा कि शिक्षा वही है, असल शिक्षा क्या है? शिक्षा वही है जो आपका ज्ञान और आपका व्यवहार दर्शाता है। वहीं उन्होंने अरविंद केजरीवाल पर परोक्ष रूप से निशाना साधते हुए कहा कि इन कुछ दिनों में मैंने देखा है कि किस तरह का व्यवहार हो रहा है। मैं ये कह सकता हूं कि अब ये बात भी साबित हो गई है कि जो कुछ लोग हैं, कुछ लोग आईआईटी से डिग्री लेने के बावजूद अशिक्षित रह जाते हैं। ऐसा इसलिए कहा गया क्योंकि जो विधानसभा में कहा गया था अरविंद केजरीवाल की तरफ से, कौन एलजी, कहां का एलजी, कहां से लाके बिठा दिया हमारे सर पर। दरअसल delhi के एलजी के इस बयान ने आम आदमी पार्टी में कहीं ना कहीं हड़कंप मचा दिया है। कुछ ही देर बाद अरविंद केजरीवाल सरकार के मंत्री सौरभ भारद्वाज ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस में delhi के उपराज्यपाल पर ही सवाल खड़े कर दिए। ये स्टेटमेंट आने के बाद सौरभ भारद्वाज ने उसमें प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोला कि लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब का ये कहना बहुत शर्मनाक है कि डिग्री जो है पैसे खर्च करने की रसीद है। आज delhi के पास आईआईटी से, देखिए बार बार वही बात दोहराई जा रही है कि आज delhi के पास आईआईटी से पढ़े हुए मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हैं, जिनके काम का क्रेडिट लेने एलजी साहब जो है पहुंच जाते हैं, नाला नाला घूम रहे हैं और इसके साथ ही वह प्रेस रिलीज जो है वो जारी कर रहे हैं। कौन कह रहा है? आम आदमी पार्टी कह रही है, जो केंद्र सरकार की तरफ से दिए गए ग्रांट पर अपने पोस्टर पूरी delhi में छपवाती है, जो केंद्र सरकार बसें मुहैया कराती है उस पर अपना पूरा एडवर्टाइजमेंट करती है delhi सरकार। और इतना ही नहीं, ये जो कहा जा रहा है कि आईआईटी से पढ़े लिखे मुख्यमंत्री, कल ही एक्सपोज करके हमने आपको बताया था कैसे आईआईटी से पढ़े लिखे मुख्यमंत्री, जब एक लड़की फोटोज डालती है, पूरा पीआर जो कैंपेन इन लोगों की तरफ से चलाया जा रहा है, दो अलग स्कूलों को, बॉयज स्कूल को, उसमें दिखाया जाता है कि एक लड़की वहां से पढ़ करके कितनी खुश है आम आदमी पार्टी सरकार में। वहीं जानकारी के लिए आपको यह भी बता दें कि प्रधानमंत्री narendra modi के डिग्री मामले में आम आदमी पार्टी अध्यक्ष और delhi के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर हाईकोर्ट ने पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया, क्योंकि पहले से ही BJP ने भी जो है इसको सार्वजनिक किया था डिग्री को, हमने आपको बताया था, और गुजरात यूनिवर्सिटी ने भी जो है सार्वजनिक कर रखा है, उसके बावजूद भी लगे हुए थे अरविंद केजरीवाल। वहीं उद्धव ठाकरे ने narendra modi पर निशाना साधते हुए कहा कि कोई भी कॉलेज ऐसा है जो गर्व से कहने के लिए आगे नहीं आएगा कि देश के प्रधानमंत्री ने हमारे कॉलेज से डिग्री ली है, जबकि सब जानते हैं गुजरात यूनिवर्सिटी के अपने वेबसाइट पर सार्वजनिक कर रखे है, उसके बावजूद बावजूद जो है इस मामले में कहीं ना कहीं तूल पकड़ने का प्रयास किया जा रहा है। और कैसे इसमें सियासत खेली जा रही है आप खुद जान सकते हैं। जब मनीष सिसोदिया जो इस समय शराब घोटाले को लेकर तिहाड़ जेल में बंद है, जासूसी कांड को लेकर के कुछ भी नहीं बोला जा रहा आम आदमी पार्टी की तरफ से, मनीष सिसोदिया को उसका किंग पिन बताया जा रहा है, क्योंकि उस समय वो विजिलेंस डिपार्टमेंट जो है मनीष सिसोदिया देखते थे, उस पर कुछ नहीं कह रहे हैं। ज्यादा सवाल पूछे जाते हैं तो कहते हैं कि मेरे, मेरे साथ इतने सवाल ना पूछो, ये जो है टॉर्चर है, मेंटल टॉर्चर किया जा रहा है। लेकिन जेल के अंदर से बैठ करके पीएम narendra modi की डिग्री को लेकर के, एजुकेशन को लेकर के सवाल उठाने का और समय उनके पास है। और क्या यहां पर आरोप लगाते हैं कि बाहर के देश के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं वो आते हैं, आकर के झप्पी लगाते हैं और कुछ भी साइन करवा करके चले जाते हैं। बहरहाल अब ये जो Sharad Pawar ने कहा है इसको लेकर आपका क्या कहना है, आपकी क्या राय है, आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। पहले Adani मुद्दे पर उन्होंने अपनी बात रखी और अब कहीं ना कहीं विपक्ष को झटका दिया है पीएम narendra modi डिग्री मामले पर और अरविंद केजरीवाल के साथ साथ उद्धव ठाकरे को आईना दिखाने का काम किया है। बहरहाल अब इस पर आपकी जो भी राय हो आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हो और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।